हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको चार्ट पे ले जाना चाहूंगा। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से समझना, देख सकते हैं प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे आपका एक जबरदस्त सपोर्ट लेवल बनाया। फिर प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया और बहुत सारे लोग यहाँ पे बाई जरूर किए होंगे, प्रॉफिट जरूर बनाए होंगे, लेकिन बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया होगा, वो यहाँ पे बाई साइड की तरफ नहीं जा पाए होंगे। अब जिन लोगों ने बाई नहीं किया वो क्या करेंगे, वो वेट करेंगे, जब प्राइस नीचे आएगा तो बाई करेंगे। अब उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ भी आया और ये क्या था, ये हमारा सपोर्ट लेवल था। अब जब प्राइस सपोर्ट लेवल के पास आया, चाहे यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, या फिर यहाँ पे हो, या फिर यहाँ पे हो, मल्टीपल लोगों ने अलग-अलग जगह पे बाई किया होगा। अब जब लोग बाई पोजीशंस लेते हैं, साथ ही साथ अपना स्टॉप लॉस भी लगाते हैं। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएंगे, जो सपोर्ट लेवल है उससे नीचे। तो इस लेवल, इस लेवल के करीब या फिर इस लेवल करीब या फिर सपोर्ट लेवल पे ही वो अपना स्टॉप लॉस लगाए होंगे डिफरेंट लोगों ने। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस नीचे आया और सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया और long tail at the bottom form किया है। और ये अगर हम बात करें तो लगभग आपका सिर्फ टेल को अगर हम काउंट करें तो यहाँ पे 10% का सिर्फ टेल देखने को मिला है। जनरली इस तरह का टेल देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो टेल फॉर्म किया, ये क्या किया, जो भी लोगों का स्टॉप लॉस था ये सिर्फ आपका SL HIT किया है और उसके बाद वापस से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला गया। तो ये जो स्टॉप लॉस हिट होता है, आपने कई बार देखा होगा कि इस तरह का स्पाइक मार्क के कैंडल नीचे आता है और आपका स्टॉप लॉस हिट करता है और प्राइस ऊपर जाता है। आपको लग रहा होगा कि सिर्फ मेरा स्टॉप लॉस हिट करने के लिए आया है, आप ही का नहीं हिट करता, बहुत सारे रिटेल ट्रेडर का और बहुत सारे बड़े-बड़े ट्रेडर्स का भी ये स्टॉप लॉस हिट करता है। तो इससे हम कैसे बच सकते हैं, इससे हम कैसे अवॉइड करें, इसको हम कैसे अवॉइड करें, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। सो स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे चार्ट पे क्या देखा था, हमने देखा था कि प्राइस का मूव हो रहा है और ये हमारा सपोर्ट लेवल डेवलप हो रहा है और जो हम स्टॉप लॉस लगाएंगे इसी सपोर्ट लेवल के करीब लगाएंगे। मैक्सिमम अगर हम लगाते हैं तो इस लेवल के करीब भी हम लगा सकते हैं, लेकिन जो प्राइस नीचे आया, आप स्टॉप लॉस कहीं पे भी लगाओ, सारा एसएल आपका यहाँ पे हिट हुआ है। तो इससे बचा कैसे जा सकता है, ये मेन क्वेश्चन है। इससे आप लिटरली अगर हम बात करें तो बच नहीं सकते हैं, इसको अवॉइड नहीं किया जा सकता है। अगर ऐसा स्पाइक दिखाया तो आपका जो एसएल है वो हिट होगा ही होगा, और विदाउट एसएल ट्रेड करने की सलाह मैं देता ही नहीं हूं, आपको ट्रेड एसएल के साथ ही करना है। यहाँ पे आपका एसएल हिट होगा और आपको लॉस होगा।
तो क्या यहाँ पे हम लॉस बुक करके मार्केट से बाहर निकल जाएं? बिल्कुल ही नहीं। लॉस तो बुक करेंगे, लेकिन एट द सेम टाइम हम लॉस को रिकवर भी करेंगे इसी मूव से। इस तरह का मूव दिखाने के बाद क्या होता है, दोबारा इस तरह का मूव नहीं आता है। हमने कई डिफरेंट एग्जाम्पल देखे, मैं आपको और सारे एग्जाम्पल बताऊंगा। और आप जब भी देखना इस तरह का स्पाइक जब भी आएगा, दोबारा अगर आता है तो एक दो महीने बाद आता है, लगातार इस तरह का स्पाइक देखने को नहीं मिलेगा। ये होता क्यों है? कई बार बहुत सारे ट्रेडर्स फियर में आ जाते हैं, उसके कारण से भी होता है, लेकिन कई बार जो बड़े-बड़े ऑपरेटर्स होते हैं वो ये काम करते हैं। अब ऑपरेटर्स ये काम क्यों करते हैं, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा, तो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। अब क्या है, देखिए उनको यहाँ पे दो फायदा होता है। प्राइस को उन्होंने दम लगा के नीचे गिराया, वो क्या करेंगे, सबसे पहले वो एंट्री लेंगे लो प्राइस पे, यानी उनको एंट्री लो प्राइस पे मिलता है। दूसरा है कि मार्केट में जिन लोगों के पास फियर है, जिनको यहाँ पे डर है, वो लोग यहाँ पे क्या कर चुके हैं, एग्जिट कर चुके हैं, और उनके मन में फियर जनरेट होगा तो वो क्या करेंगे, सेल करेंगे। और जो आप लोग सेल करोगे वो बाई कौन करेगा, बाई करेगा ऑपरेटर्स। ऑपरेटर्स इसको बाई करेगा, यानी वो लोअर लेवल पे एंट्री कर चुके हैं और मार्केट से जो रिटेल ट्रेडर्स हैं उसको वो बाहर कर चुके हैं। क्योंकि जो ऑपरेटर्स होते हैं, जो बड़े-बड़े पैसे वाले लोग होते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि जो प्रॉफिट रिटेल ट्रेडर को मिले, वो चाहते हैं कि प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ मुझे मिले। यही रीजन होता है कि इस तरह के स्पाइक आपको कई बार बहुत सारे स्टॉक्स में देखने को मिल जाता है। निफ्टी में तो बहुत कम मिलता है क्योंकि उसको इस तरह का मूव दे पाना बहुत मुश्किल होता है। वहां पे भी आपको कई बार देखने को मिलेगा, लेकिन निफ्टी में होता है चार पाँच साल में एक बार देखने को मिलता है, लेकिन स्टॉक्स में रेगुलर बेसिस पे आपको इस तरह का साल में दो तीन बार इस तरह का मूव देखने को मिल जाएगा। तो जब भी ऐसा मूव हो तो आपको लॉस तो होगा ही होगा। यहाँ पे लगभग दो परसेंट से लेके पाँच परसेंट जहाँ पे आपने एसएल रखा है, ये एसएल आपका हिट होगा ही होगा। पाँच परसेंट को एसएल रखता नहीं है, लेकिन बाई चांस अगर होगा भी तो भी हिट हो जाएगा। अब इसके बाद हम रिकवर कैसे करेंगे, इसका सिंपल सा मेथड है। ये बनने के बाद वापस से प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा, क्योंकि जिन लोगों ने बाई किया है उनके पास कैपेसिटी है कि मार्केट को ऊपर ले जाएगा। अब देखिए ये जो कैंडल बना है, जो बिग स्पाइक दिया है, इसके हाई को मार्क करेंगे। ये इसका हाई मार्क कर लिया। अब जैसे ही प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं लेवल है 1040 करीब। अब यहाँ पे हम स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, क्योंकि हमने जो स्टॉप लॉस रखा था वो हिट हो गया। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे नीचे रखना पड़ेगा इस लेवल पे 10%। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई 10% का स्टॉप लॉस रखेंगे, पागल हैं क्या, इससे बेहतर तो ट्रेड ना करें। आपको स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप 10% का स्टॉप लॉस हिट करवाओ, आपको यहीं पे स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। उसके बाद अगर प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिखता है लगभग दो से तीन परसेंट आपके अगेंस्ट आया तो आप यहीं पे क्या कर लो, एग्जिट कर लो। आप stop loss HIT होने का वेट क्यों करेंगे? और इसके बाद इस तरह का स्पाइक नहीं आएगा, ग्रेजुअली फॉल करता हुआ ही गिरेगा। तो दो से तीन परसेंट का लॉस अगर होता है तो हम एग्जिट कर लेंगे, लेकिन इसके बाद जनरली प्राइस गिरता नहीं है। 98% चांस रहता है कि ऐसा मूव दिखाने के बाद प्राइस आपका जनरली नहीं गिरता है, अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाता है तब जाके गिरता है। तो इसलिए यहाँ पे हमने ये STRATEGY आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसके हाई को मार्क करेंगे, जैसे ही प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे 1040 करीब, और जैसे प्राइस ऊपर जाएगा हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए धीरे धीरे ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस क्या होगा, जो हमारा देख सकते हैं ये जो लेवल है, ये लेवल हमारा बन जाएगा फर्स्ट टारगेट प्राइस, ये लेवल बन जाएगा सेकंड, और इसके ऊपर ये लेवल थर्ड टारगेट प्राइस बन जाएगा। तीनों टारगेट प्राइस हिट हुआ है, सिर्फ यहाँ पे हम फर्स्ट टारगेट प्राइस को कंक्लूड करते हैं, इंक्लूड करते हैं। तो ये मेरा है 1160 और जो मेरा बाइंग लेवल था 1040 करीब था, यानी यहाँ पे मुझे 120 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। इसका मतलब है कि 10% के करीब मुझे प्रॉफिट मिल गया। और मेरा जो मैक्सिमम stop loss होगा कितना होता है, 5%, बहुत ज़्यादा हो गया, इतना भी नहीं रहता है। तो जो भी लॉस हुआ है वो लॉस आपने रिकवर कर लिया और थोड़ा बहुत आपने प्रॉफिट बना लिया। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट बनाने में फोकस नहीं करना है। ऐसे सिचुएशन में बस हमें जो लॉस हुआ है वो लॉस रिकवर करना, और जैसे मेरा लॉस रिकवर होगा हम यहाँ से निकल सकते हैं, यानी तो ट्रेलिंग stop loss के जरिए आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आपका जो SL HIT होगा उसको रिकवर करके उससे प्रॉफिट बनाया जा सकता है। बाकी SL HIT होने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड आता है, कब आएगा नहीं आएगा वो कहना मुश्किल है, और विदाउट एसएल तो काम करना ही नहीं है, इसलिए SL HIT होने दीजिए, लेकिन इसको रिकवर किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए, अब मैं आपको कंप्लीट ड्राइंग्स दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे आपका सपोर्ट लेवल है और देख सकते हैं ये लगभग 10.36% नीचे आया है, यानी लगभग ये आपका कितना आया 107 पॉइंट नीचे आया है। उसके बाद फिर यहाँ से आपका ऊपर गया है और 10% का प्रॉफिट तो यहीं पे दे दिया। सेकेंड टारगेट प्राइस अगर बाई चांस हिट होता है तो लगभग आपका यहाँ पे 20% के करीब प्रॉफिट मिल जाएगा, यानी इसने रिकवरी भी जबरदस्त दिखाया है। तो इसलिए जब भी ऐसा मूव दिखे आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो नुकसान होना था वो ऑलरेडी हो गया है। अब हमें उस नुकसान को रिकवर करना, उस लॉस को रिकवर करना, लॉस को रिकवर करने का एक ही तरीका है कि आपको मार्केट में थोड़ा सा हिम्मत जुटा के एंट्री करना पड़ेगा, और ऐसे सिचुएशन में आप एंट्री करके क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर बाई चांस मार्केट नीचे भी आया तो मेरा लॉस तो ऑलरेडी हो ही गया, 2% और लॉस हो जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इस 2% का रिस्क लेके हम यहाँ पे 10% का प्रॉफिट बना सकते हैं। तो अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी देखें तो क्या बन रहा है, मेरा वन इज टू फाइव का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बन रहा है, और ऐसा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत कम जगह मिलेगा, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेड करने की सलाह दे रहे हैं। यहाँ पे अब हम डिफरेंट एग्जाम्पल पे आते हैं।
देख सकते हैं ये आपका डेविस लैब का डेली चार्ट ही है। अब यहाँ पे भी हमें देखने को मिला, देख सकते हैं ये आपका क्या बना है, ये आपका एक सपोर्ट जोन डेवलप हुआ है। अब यहाँ भी प्राइस आपका ऊपर गया, बहुत सारे लोग यहाँ पे भी बाई किए होंगे, प्रॉफिट बनाए होंगे, फिर प्राइस नीचे साइड की तरफ आया होगा, बहुत सारे लोग अलग अलग जगह पे एंट्री लिए होंगे। अब लोग जहां पे भी एंट्री लेंगे स्टॉप लॉस कहाँ रखते हैं, एक पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल के नीचे रखना चाहते हैं या फिर सपोर्ट लेवल के पास रखना चाहते हैं ताकि मेरा स्टॉप LOSS HIT ना हो, और स्टॉप लॉस जब भी हिट हो प्राइस उसके बाद और नीचे जाए। तो देख सकते हैं इसके नीचे रहेगा या फिर यहीं पे रहेगा या फिर इसके थोड़ा ऊपर भी रह सकता है। जनरली ऊपर रखना तो गलत बात है, इसके नीचे ही रखा जाता है। तो एसएल मेरा यहाँ पे रहेगा या फिर इस पार्टिकुलर पॉइंट पे हम रख सकते हैं। तो जहां पे भी आप स्टॉप लॉस रखें, देख सकते हैं यहाँ पे भी आपका long tail at the bottom बना है, मतलब नीचे साइड की तरफ स्पाइक दिया है और ये सिर्फ और सिर्फ मेरा एसएल HIT किया है। और उसके बाद देखिए इसके बाद भी प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकला है। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सेम थ्योरी अप्लाई करेंगे, क्योंकि स्टॉप लॉस HIT होने से हम बचा नहीं सकते, क्योंकि मुझे पहले से पता नहीं है कि स्टॉप लॉस HIT होगा कि नहीं होगा। हम स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करें, हिट हो गया। बस यहाँ पे एक ही काम नहीं करना है कि आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है और पेशेंसली काम लेना, थोड़ा आराम से सोचना, उसके बाद देखना है कि हम इस लॉस को रिकवर कैसे करें। यहाँ भी देखिए ये जो स्पाइक गिरा है, नीचे गिरा है, लगभग आपका दस परसेंट करीब नीचे गिरा है। तो मैक्सिमम जो स्टॉप लॉस रहेगा वो पाँच परसेंट नीचे रहेगा। स्विंग ट्रेडर्स का भी यहाँ पे रह सकता है और इंट्राडे वाले का तो और ऊपर ही रहता है। तो जो भी जहां पे भी रहेगा सारा यहाँ पे हिट होगा। अब यहाँ पे क्या करना, इसके हाई को मार्क कर लेना। हमने इसके हाई को मार्क कर लिया, ये है आपका फोर्टी टू हंड्रेड करीब। और फर्स्ट टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो सपोर्ट लेवल ये बना है, यहाँ पे भी देख सकते हैं, दैट मीन्स टू फोर्टी फोर हंड्रेड। दूसरा अगर हम बात करें तो इस लेवल करीब है फोर्टी सिक्स हंड्रेड के करीब, और अगला होगा आपका फाइव थाउजेंड करीब। तो ये तीन मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा। और उसके बाद ऊपर गया और इसने फर्स्ट टारगेट प्राइस को काफी आसानी से हिट कर दिया। फर्स्ट टारगेट प्राइस कितने का, पाँच परसेंट का है। तो मैक्सिमम जो आपका स्टॉप लॉस रहता है पाँच परसेंट का ही रहता है, और जिनका भी स्टॉप लॉस पाँच परसेंट का होगा या फिर पाँच परसेंट का नुकसान हुआ होगा, वो नुकसान क्या कर लिया हमने, उसको यहाँ पे हमने रिकवर कर लिया। बस मुझे यहाँ पे लॉस रिकवर करने से मतलब है, प्रॉफिट हो या ना हो वो मेरा काम नहीं है, बस जो मुझे थोड़ा बिग लॉस हुआ है उस लॉस को रिकवर करना है। तो इस तरीके से आप लॉस को रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद मैंने आपको बताया था एसएल रखना, यहाँ पे रखना लंबा एसएल होगा, लेकिन हम इस एसएल का हिट होने का वेट नहीं करेंगे। अगर बाई चांस दोबारा आप इसी लेवल पे एसएल रख लेते हो तो यहाँ पे प्रॉफिट भी बुक किए तो ठीक है, नहीं तो प्राइस वापस से नीचे आए और दोबारा आपका एसएल ये हिट करवा देगा। इसलिए बोला कि अगर आपका एसएल HIT होता है तो ये लोएस्ट पॉइंट पे रखिए, यहाँ पे हिट होने के चांसेस कम ही है। मतलब मान के चलिए कि मेरा एसएल HIT नहीं होगा, बस मुझे यहाँ पे प्रॉफिट बनाना है, जो लॉस जो हुआ है उस लॉस को रिकवर करना है। और दोबारा से ऊपर गया और उसके बाद इसने सेकंड टारगेट प्राइस फोर्टी सिक्स हंड्रेड को भी हिट किया है। दैट मीन्स तो अगर यहाँ से काउंट करें तो दस परसेंट का प्रॉफिट यानी रिकवरी यहाँ पे मुझे दिखा दिया और वो सफिशिएंट रिकवरी होता है। तो देख सकते हैं दोनों सिचुएशन में यहाँ पे हमें इस तरह का फॉर्मेशन देखने को मिला है। बाकी ज़्यादा इलिक्विड स्टॉक्स में आपको नहीं जाना है जो कि सर्किट में रहता है, जो कि पावरफुल ट्रेड। यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है कि हमने एग्जांपल कौन कौन सा लिया है, डेविस लैब लिया है और बजाज इलेक्ट्रिकल लिया है, जो कि अच्छा स्टॉक्स काउंट किया जाता है। अब आप पेनी स्टॉक्स मत चले जाइए क्योंकि वहां पे इस तरह का मूव कुछ भी हो सकता है, ये कई बार रिपीट भी हो सकता है, लगातार पांच बार भी हो सकता है। तो इसलिए स्टॉक सिलेक्शन भी बहुत जरूरी है। वैसे स्टॉक्स में जाना है जिसका कुछ वैल्यू हो, जिसका कुछ रेपुटेशन हो, वहां पे जाना, वहां पे इस तरह का मूव कम देखने को मिलता है और जब भी देखने को मिलता है आपको रिकवरी का मौका देता है, इस तरह का रिकवरी का मौका आपको जरूर मिलता है। सो उम्मीद करते हैं ये वाला सिचुएशन आपको जरूर समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे एक और टर्म यूज किया जाता है क्लस्टर ऑफ एसएल, यानी इस सपोर्ट लाइन के नीचे बहुत सारे लोगों का एसएल होता है जिसको हम बोलते हैं क्लस्टर ऑफ एसएल। और ये जो स्पाइक दिखाता है नीचे साइड की तरफ, इसी को हिट करने के लिए दिखाता है, यानी ये जो stop LOSS आपका हिट करने के लिए नीचे आता है, क्यों आता है मैंने ऑपरेटर्स के गेम को आपको समझा ही दिया, बस उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे आपको काम करना और लॉस को रिकवर करना। सो दैट्स ऑल, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो समझ में आ गया होगा। सो दैट्स ऑल, उम्मीद करते हैं जो मैंने इस वीडियो में बताया समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।